हेलो माय डियर फ्रेंड्स, मैं बबली आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने बगिया में। तो फ्रेंड्स, आज है संडे, आज मैं अपना पूरा गार्डन दिखाऊँगी और ओवरव्यू देने से पहले देखिए इधर पीले पीले फूल बहुत सारे खिलना स्टार्ट हो गया है और देखिए इस पर मधुमक्खी भमरे बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। तो पीला फूल हमें ज़रूर ही अपने गार्डन में लगाने चाहिए फ्रेंड्स, जैसे गेंदे का होता है और देसी कनेर भी आता है जो गर्मी में खिलते हैं, परमानेंट पौधा होता है, सीजनल ये सब है, एनुअल क्रिस्तमम, गेंदे, इस सब पे फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा मधुमक्खी आते हैं। तो ये पौधा गार्डन में ज़रूर होना चाहिए। वेजिटेबल लगाते हैं तो खासकर इसे लगाना चाहिए और बहुत ही कम केयर में ये बहुत अच्छे से चलते रहते हैं। देखिए हमारे पास अभी बहुत सारे पौधे हैं एनुअल क्रिस्तमम के, तो अभी उतने खिले नहीं हैं, कुछ पौधे ही खिलना स्टार्ट हुआ है। आने वाले टाइम में बहुत सारे फूल देखने को मिलेगा। तो आज है संडे, आज मैं अपना पूरा गार्डन दिखाऊंगी, संडे ओवरव्यू दूंगी। हमारे बगिया में ज़्यादा फूल नहीं खिल रहे हैं, अभी ये एनुअल क्रिस्तमम सब खिलना स्टार्ट हुआ है। और फ्रेंड्स बहुत सारे पौधे हैं जिसे मैं अभी तक लगा भी नहीं पाई हूँ। और इधर गजानिया हैं, तो ये भी बहुत बड़े साइज़ में खिल रहे हैं और इसका भी चार पांच पॉट है, पीले का ही है फ्रेंड्स, एक ही पौधा से बनाई थी। और ये सारे देंतस है इधर खिल रहे हैं। और इधर देखिए छोटे छोटे गेंदे सब है, इधर कैलेंडुला है, तो इसका कलर उतना अच्छा नहीं आया इस बार। तो फ्रेंड्स इस साइड छोटे छोटे पौधे सब है और पीछे परमानेंट पौधे सब है। तो देखिए इसमें भी पीला ही फूल खिलेगा। और इधर सारे एनुअल क्रिस्तमम के हैं, सारे में कली बन रहे हैं। तो फ्रेंड्स इसी टाइम ये खिलते हैं, फरवरी में ही खिलते हैं। और इसके बाद हॉलीहॉक खिलेगा फ्रेंड्स। हॉलीहॉक बहुत ही खूबसूरत फूल होते हैं और हमें सदाबहार पे भी काम करना है। तो फ्रेंड्स सर्दी के फूल सब तो बहुत अच्छे से खिल ही रहे हैं, इसके साथ साथ हमें परमानेंट पौधे पे भी काम करना है और उसका भी अभी अच्छे से केयर करना है। कनेर को मैं यहाँ पे रख दी और इधर सारे जेट प्लांट है, तो इसको भी हमें उतार के इसमें खाद देना है, क्योंकि इस टाइम एक बार हमें अच्छे से केयर कर लेना है। और इधर कनेर को रख दी क्योंकि उस साइड वहाँ पे इसको इतना धूप नहीं लग रहा था और ये तेज़ धूप में रहने वाला पौधा है। तो यहाँ पे देखिए कली सब है कनेर में, तो कुछ दिनों में इसमें भी फूल खिलेगा। सर्दी में तो कली सब नहीं खिल पाया। यहाँ पे हॉलीहॉक का पौधा है, तो देखिए आने वाले टाइम में ये मार्च में हॉलीहॉक खिलते हैं। और इधर पेंसिल कैक्टस आगे, तो आगे भी बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है। यहाँ देखिए बैकबोन, तो इसमें एक भी पत्ते अभी देखने को नहीं मिलेगा। और इधर सारे कनेर है, तो इस सब के भी देखिए पत्ते सब झड़ गए हैं।
तो फ्रेंड्स अभी पोर्चुलका पर्सलेन भी कटिंग से हम लगा सकते हैं। अभी फरवरी मार्च में हम कटिंग लगाएँगे तो बहुत अच्छे से सेट हो जाएगा। और फ्रेंड्स ये देखिए बहुत ही खूबसूरत फूल है। तो इसका नाम मैं गूगल में सर्च की तो अफ्रीकन डेजी करके आया था, पर पता नहीं हम लोग इसे क्या कहते हैं हमारे तरफ। तो मैं पहली बार लगाई हूँ, पर मुझे बहुत ही ज़्यादा फूल पसंद आया ये। तो आप सबको अगर नाम पता होगा तो आप मुझे कमेंट में बताना, क्योंकि बहुत सारे भाई बहन इसका नाम पूछ रहे हैं। तब मैं पता की तो वहीं बता रहा था कि अफ्रीकन डेजी है। तो इधर देखिए पोर्चुलका सब है। तो देखिए पर्सलेन में फुटाव आना स्टार्ट हो गया है पोर्चुलका में भी। तो अब हम इसको रिपोर्ट करके अच्छे से खाद देके जितने जल्दी हम इसको लगाएंगे उतने जल्दी से फूल खिलना स्टार्ट होगा। और हिबिस्कस सब पे भी हमें अभी पूरे फरवरी बहुत अच्छे से गार्डन में काम करना पड़ेगा, तब जाके पूरे समर में अच्छे से फूल खिलेगा। अभी हम कनेर, बोगनविला, हिबिस्कस की कटिंग भी लगा सकते हैं, तो इस टाइम बहुत अच्छे से कटिंग तैयार हो जाते हैं। और देखिए जैसे ही धूप निकलना स्टार्ट हुआ तो हिबिस्कस सब में बहुत अच्छे से पत्ते समाना स्टार्ट हो गया है, जिसका कटिंग हम पहले कर दिए थे। और इधर पीले पीले फूल, और इधर देखिए कुछ डॉग फ्लावर्स तब हुए थे तो उस सबको यहाँ पे रख दी हूँ। अब वो ऐसे ये सब तो पता नहीं खिले गए या नहीं। और यहाँ तुलसी, तो तुलसी पे कल ही मैं इसके केयर पे वीडियो डाली थी, तो आप सब अगर नहीं देखा है तो चैनल पे जाके देख लेना। और उसमें मैं बहुत ही अच्छा जानकारी शेयर की हूँ, जो मुझे अच्छा लगा है तो जो भी मैं पौधे के साथ अनुभव करती हूँ वही मैं आप सबके साथ शेयर करती हूँ। और इधर देखिए सारे बोतल में लगे हुए हैं परचुलका पर्सलेन, तो जैसे धूप निकले हैं सभी में नए नए ब्रांच आना स्टार्ट हो गए। यहाँ पे पिटूनिया और कनेर में भी देखे नए नए फुटाव आ गए। और इधर हिबिस्कस, तो कुछ ही दिनों में फ्रेंड्स ये पौधे सब हरे भरे हो जाएंगे। यहाँ चंपा देखिए इसके भी सारे पत्ते गिर गए। और इधर सारे एनुअल क्रिस्तमम के, तो देखिए इसमें कितने बड़े साइज के फूल खिले हुए हैं। तो इसमें कुछ सिंगल हो गए, तो जैसे ये सिंगल होगा शायद, और ज़्यादातर साइड वाले में डबल ही है, ये डबल है, पर इसके पौधे ना इस बार ज़्यादा घना नहीं हो पाया, लेट लगाने के कारण इसके पौधे ज़्यादा बड़े बड़े नहीं हुए, नहीं तो ज़्यादा बड़े पौधे रहते हैं तो ज़्यादा फूल उसमें आते हैं। और इधर कुछ स्नेक प्लांट है, ये इसमें जो पालक का बीज डाली थी तो देखिए ये भी बड़े हो रहे हैं। और इस समय पिटूनिया है। तो अभी हमें सारे पौधे में एक बार बहुत अच्छे से खाद दे देना है। और इधर देखिए इस समय हॉली हॉक एनुअल क्रिस्तमम, और यहाँ पे देखिए एक भी पत्ते नहीं थे, इसमें नए नए पत्ते आना स्टार्ट हो गए। तो फ्रेंड्स अभी पतझड़ का टाइम है, अभी हम नए नए पौधे लगा सकते हैं, कटिंग भी लगा सकते हैं, तो जिससे कि फ्रेंड्स हमारे यहाँ गर्मी में अच्छे से फूल खिले। तो अभी कटिंग लगाने का बहुत ही अच्छा समय है।
और देखिए पिटूनिया सब बड़ा हो रहा है तो पता नहीं खिलेगा भी <laughs> या नहीं। तो लेट बीज डालने का यही रिजल्ट मिलता है फ्रेंड्स। क्या करूँ, पहली बार डाली थी तो नहीं पौधे हो पाए। वो इधर सारे एनुअल क्रिस्तमम को इस साइड रख दी, क्योंकि जब फूल खिलने लगते हैं तो तेज़ धूप में हम रखते हैं फ्रेंड्स तो जल्दी मुरझा जाते हैं। तो और हम अगर पानी का कमी करते हैं तब भी मुरझा जाते हैं। तो इस साइड थोड़ा कम धूप रहता है तो इसीलिए अब ये सब खिलने लगे हैं तो यहाँ पे रख दी हूँ। थोड़ा बहुत धूप लग जाता है तो ज़्यादा दिनों तक यहाँ पे रहेगा। और तब तक हमारा हिबिस्कस सब भी अच्छे ग्रोथ पे आ रहा है। हम पोर्चुलका पर्सलेन को अभी नहीं लगाए हैं, एक दो में ही कटिंग लगाए थे। इस सारे बोतल को मैं नीचे उतारूंगी, फिर इसका मिट्टी चेंज करके लगाऊंगी। पिछली बार उसी मिट्टी में छोड़ दी थी तो उतने अच्छे से फूल नहीं आए थे, तो मिट्टी को निकाल के उसमें दूसरा मिट्टी डाल के लगाना होगा। इस समय कुछ बीज डाली हूँ तो देखिए कब तक उगते हैं। तो फ्रेंड्स आज का ओवरव्यू कैसा लगा कमेंट में बताना। आप सब अगर ये वीडियो इंस्टाग्राम, फेसबुक, मोज कहीं भी देख रहे हैं तो वहाँ पे भी मुझे फॉलो करना, लाइक शेयर ज़रूर करना। और फ्रेंड्स देखिए ये डेनियम का पौधा है, इसके सारे पत्ते झड़ गए, तो मैं सोच रही हूँ इसका कटिंग कर दूँ नीचे से तो घना होके निकलेगा। तो देखिए अभी धूप का इंतज़ार कर रही थी तो धूप तो अब अच्छे निकलने लगे हैं, तो दो चार दिन में धीरे धीरे हमें काम करना है। और बहुत सारे पौधे में खाद सब देना है। और यहाँ देखिए बहुत ही खूबसूरत लग रहा है गजनिया का फूल, बहुत बड़े साइज में खिल रहे हैं। तो इसी का मैं पांच पॉट बनाई थी, तो आने वाले टाइम में खिलेगा, सारे में कली आ गए। तो फ्रेंड्स आज का ओवरव्यू मैं यहीं पे ख़त्म करती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आप सबको ज़रूर ही पसंद आई होगी। तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। फ्रेंड्स आप सबके प्यार सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है, तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियो को शेयर कीजिए। तो हम फिर मिलते हैं अगले वीडियो में किसी खास टॉपिक के साथ। Bye bye friends.